meribhashahindibhasha की प्रस्तुति, कक्षा 7, kahanichidiyakibachchi. इस कहानी के लेखक हैं जैनेन्द्र कुमार। माधवदास ने अपनी संगमरमर की नई कोठी बनवाई है। उसके सामने बहुत सुहावना बगीचा भी लगवाया है। उनको कला से बहुत प्रेम है, धन की कमी नहीं है और कोई व्यसन छू नहीं गया है। सुंदर अभिरुचि के आदमी हैं। फूल पौधे रकाबियों से होजों में लगे फव्वारों में उछलता हुआ पानी उन्हें बहुत अच्छा लगता है। समय भी उनके पास काफी है। शाम को जब दिन की गर्मी ढल जाती है और आसमान कई रंग का हो जाता है, तब कोठी के बाहर चबूतरे पर तख्त डलवाकर मसनद के सहारे वे गलीचे पर बैठते हैं और प्रकृति की छटा निहारते हैं। इसमें मानो उनके मन को तृप्ति मिलती है। मित्र हुए तो उनसे विनोद चर्चा करते हैं, नहीं तो पास रखे हुए फरसी हुक्के की सटक को मुंह में दिए ख्याल ही ख्याल में संध्या को सोपन की भांति गुजार देते हैं। आज कुछ कुछ बादल थे, घटा गहरी नहीं थी, धूप का प्रकाश उनमें से छन छन कर आ रहा था। माधवदास मसनद के सहारे बैठे थे। उन्हें जिंदगी में क्या स्वाद नहीं मिला है, पर जी भरकर भी कुछ खाली सा रहता है। उस दिन संध्या समय उनके देखते देखते सामने ही गुलाब की डाली पर एक चिड़िया आन बैठी। चिड़िया बहुत सुंदर थी। उसकी गर्दन लाल थी और गुलाबी होते होते किनारों पर जरा जरा नीली पड़ गई थी। पंख ऊपर से चमकदार थे। उसका नन्ना सा सिर तो बहुत प्यारा लगता था और शरीर पर चित्र विचित्र चित्रकारी थी। चिड़िया को मानो माधवदास की सत्ता का कुछ पता ही नहीं था और मानो तनिक देर का आराम भी उसे नहीं चाहिए था। चिड़िया कभी पर हिलाती थी, कभी फुदकती थी। वह खूब खुश मालूम होती थी। अपनी नन्ही सी चोंच से प्यारी प्यारी आवाज निकाल रही थी। माधवदास को वह चिड़िया बड़ी मनमानी लगी। उसकी स्वच्छंदता बड़ी प्यारी जान पड़ती थी। कुछ देर तक वह उस चिड़िया को इस डाल से उस डाल थिरकता देखते रहे। इस समय वह अपना बहुत कुछ भूल गए। उन्होंने उस चिड़िया से कहा, आओ प्यारी चिड़िया, तुम बड़ी अच्छी आई। यह बगीचा तुम लोगों के बिना सूना सूना लगता है। सुनो चिड़िया, तुम खुशी से ये समझो कि ये बगीचा मैंने तुम्हारे लिए ही बनवाया है। तुम बेखटके यहाँ आया करो। चिड़िया पहले तो असावधान रही, फिर जानकर की बात उससे ही की जा रही है। वह एकाएक तो घबराई, फिर संकोच को जीतकर बोली, आ, आ, मुझे मालूम नहीं था कि ये बगीचा आपका है। मैं अभी चली जाती हूँ। पल भर सांस लेने में यहाँ टिक गई थी। हाँ प्यारी चिड़िया, बगीचा तो मेरा है, ये संगमरमर की कोठी भी मेरी है, लेकिन इस सबको तुम अपना भी समझ सकती हो। सब कुछ तुम्हारा है। तुम कैसी भोली हो, कैसी प्यारी हो। जाओ नहीं, बैठो। मेरा मन तुमसे बहुत खुश होता है।
चिड़िया बहुत कुछ सकुचा गई। उसे बोध हुआ कि ये उसकी गलती तो नहीं हुई कि वह यहाँ बैठ गई है। उसका थिरकना रुक गया। भयभीत सी वह बोली, मैं थक कर यहाँ बैठ गई थी। मैं अभी चली जाऊँगी। बगीचा आपका है, मुझे माफ़ करें। मेरी भोली चिड़िया, तुम्हें देखकर मेरा मन कितना खुश हुआ है। मेरा महल भी सूना है, वहाँ कोई भी चहचहाता नहीं है। तुम्हें देखकर मेरी रागनियों का जी बहलेगा। तुम कैसी प्यारी हो, यहाँ ही तुम क्यों न रहो? नहीं नहीं, मैं माँ के पास जा रही हूँ। सूरज की धूप खाने और हवा से खेलने और फूलों से बातें करने में मैं जरा घर से उड़ आई थी। अब साँझ हो गई है और माँ के पास जा रही हूँ। अभी अभी मैं चली जा रही हूँ, आप सोच ना करें। प्यारी चिड़िया, पागल मत बनो। देखो तुम्हारे चारों तरफ़ कैसी बहार है। देखो वह पानी खेल रहा है, उधर गुलाब हंस रहा है। भीतर महल में चलो, जाने क्या क्या न पाओगी। मेरा दिल वीरान है, वहाँ कब हँसी सुनने को मिलती है। मेरे पास बहुत सा सोना और मोती है। सोने का एक बहुत सुंदर घर मैं तुम्हें बनवा दूँगा। मोतियों की झालर उसमें लटकेगी। तुम मुझे खुश रखना। और तुम्हें क्या चाहिए? माँ के पास बताओ क्या है? बताओ तो तुम्हारी माँ के पास क्या है? तुम यहाँ ही सुख से रहो, मेरी भोली गुड़िया। चिड़िया इन सब बातों से बहुत डर गई। वह बोली, मैं भटक कर तनिक आराम करने के लिए इस डाली पर रुक गई थी। अब भूल कर भी ऐसी गलती नहीं होगी। मैं अभी यहाँ से उड़ी जा रही हूँ। तुम्हारी बातें मेरी समझ में नहीं आती हैं। मेरी माँ के घोंसले के बाहर बहुत तेरी सुनहरी धूप बिखरी रहती है। मुझे और क्या चाहिए भला? मुझे और क्या करना है? दो दाने माँ ला देती है और जब मैं पर खोलने बाहर जाती हूँ तो माँ मेरी बाट देखती रहती है। मुझे तुम और कुछ मत समझो, मैं अपनी माँ की हूँ। भोली चिड़िया, तुम कहाँ रहती हो? तुम मुझे नहीं जानती हो? मैं तो बस अपनी माँ को जानती हूँ, भाई को जानती हूँ, सूरज को और उसकी धूप को जानती हूँ, घास, पानी और फूलों को भी जानती हूँ। महामान्य, तुम कौन हो? मैं तुम्हें नहीं जानती।
हाँ?
तुम भोली हो चिड़िया, तुमने मुझे नहीं जाना? तब तुमने कुछ नहीं जाना। मैं ही तो हूँ सेठ माधव दास। मेरे पास क्या नहीं है, जो मांगो मैं वही दे सकता हूँ तुम्हें। पर मैं तो बहुत छोटी सी हूँ, आपके पास सब कुछ है, तब मुझे जाने दीजिए। आप मुझे क्यों रोकना चाहते हैं?
अरे चिड़िया, तुम बड़ी ही अनजान हो। मुझे खुश करोगी तो तुम्हें माला माल कर सकता हूँ मैं। तुम सेठ हो, मैं नहीं जानती ये सेठ क्या होता है, पर सेठ कोई बड़ी बात थोड़ी ना होती है। मैं अनसमझ ठहरी, माँ मुझे बहुत प्यार करती है, वह मेरी राह देखती होगी। मैं माला माल होकर क्या करूँगी भला? मैं नहीं जानती माला माल किसे कहते हैं। क्या मुझे वह तुम्हारा माला माल होना चाहिए? अरे चिड़िया, तुझे बुद्धि नहीं है, तू सोने को नहीं जानती। पूरी दुनिया सोना चांदी के पीछे पागल है। वह सोना मेरे पास ढेर का ढेर है। तेरा पूरा घर मैं सोने का बनवा दूंगा। ऐसा पिंजरा बनवाऊंगा कि कहीं दुनिया में न होगा, ऐसा कि तू देखती रह जाएगी। उस सोने के पिंजरे के भीतर थिरक थिरक कर, फुदक फुदक कर मुझे खुश करना, तेरा भाग्य खुल जाएगा। तेरे पानी पीने की कटोरी भी मैं सोने की बनवा दूंगा। वह सोना क्या चीज होती है भला? तू क्या जानेगी, तू चिड़िया जो है। सोने का मूल्य सीखने के लिए तुझे बहुत कुछ सीखना होगा। बस ये जान ले कि सेठ माधव दास तुझसे बात कर रहा है। जिससे मैं बात कर लेता हूँ उसकी किस्मत खुल जाती है। तू अभी जग का हाल नहीं जानती। सारी दुनिया मेरे पीछे पागल है, पागल। मेरी कोठियों पर कोठियां हैं, बगीचों पर बगीचे हैं, दास दासियों की संख्या नहीं है, पर तुझसे मेरा चित्त प्रसन्न हुआ है। ऐसा वरदान कब किसी को मिलता है? री चिड़िया, तू इस बात को समझती क्यों नहीं है? सेठ, मैं नादान हूँ, मैं कुछ नहीं समझती, पर मुझे देर हो रही है, माँ मेरी बाट देख रही होगी। ठहर ठहर, इस अपने पास के फूल को देखा तूने? ये एक है, ऐसे अनगिनत फूल हैं, ऐसे अनगिनत फूल मेरे बगीचों में हैं। वे भांति भांति के रंग के हैं, तरह तरह की उनकी खुशबू है। प्यारी चिड़िया, तुमने मेरे मन को खुश किया है और अब सारे फूल तेरे लिए खिला करेंगी। वहां घोंसले में तेरी माँ है, पर माँ क्या है? इस बहार के सामने तेरी माँ क्या है? वहां तेरे घोंसले में कुछ भी तो नहीं है। तू अपने को नहीं देखती? कैसी सुंदर तेरी गर्दन है, कैसी रंगीन तेरी देह है। तू अपने मूल्य को क्यों नहीं देखती है? मैं तुम्हें सोने से मंडकर तेरे मूल्य को चमका दूंगा। तैने मेरे मन को खुश जो किया है, तू मत जा, यहीं रह। सेठ, मैं अपने को नहीं जानती, इतना जानती हूँ माँ मेरी माँ है और मुझे यहाँ देर हो रही है। सेठ, मुझे रात मत करो, रात में अंधेरा बहुत हो जाता है और मैं राह भूल जाऊंगी।
अच्छा चिड़िया, जाती हो तो जाओ, पर इस बगीचे को अपना ही समझो, तुम बहुत ही सुंदर हो। ये कहने के साथ ही सेठ ने एक बटन दबा दिया। उसके दबाने से दूर कोठी के अंदर आवाज़ हुई, जिसे सुनकर एक दास झटपट भागकर बाहर आया। ये सब क्षण भर में हो गया और चिड़िया कुछ समझ भी नहीं पाई। तुम अभी माँ के पास जाओ, माँ बाट देखती होगी, पर कल आओगी ना? कल आना, परसों आना, रोज आना, इस बगीचे को अपना ही समझो। यह कहते कहते दास को सेठ ने इशारा कर दिया और वह चिड़िया को पकड़ने के लिए जतन करने लगा। सेठ चिड़िया को बातों में उलझा कर रखना चाहते थे। सच, तुम बड़ी ही सुंदर लगती हो। तुम्हारे भाई बहन हैं? कितने भाई बहन हैं? दो बहन एक भाई। पर मुझे देर हो रही है, मुझे जाना है। हाँ हाँ चले जाना, अभी तो उजाला है। दो बहन एक भाई है, अच्छी बात है। पर चिड़िया के मन के भीतर जाने को चैन नहीं था। वह चौकन्नी हो हो चारों ओर देखती थी। उसने कहा, सेठ, मुझे देर हो रही है। देर? अभी कहाँ, अभी तो उजाला है। मेरी प्यारी चिड़िया, तुम अपने घर का इतने और हाल सुनाओ, डरो मत। सेठ, मुझे डर लगता है, माँ मेरी दूर है, रात हो जाएगी तो मैं राह भटक जाऊंगी, अपने घर तक कैसे पहुंचूंगी भला मैं? इतने में चिड़िया को बोध हुआ कि जैसे एक कठोर स्पर्श उसके देह को छू गया। वह चीख देकर चिचियाई और एकदम उड़ी। ची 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 ची। नौकर के फैले हुए पंजे में वह आकर भी नहीं आ सकी। तब वह उड़ती हुई एक सांस में माँ के पास पहुंच गई और माँ की गोद में गिरकर सुबकने लगी। ओ माँ, ओ माँ, माँ। क्या है मेरी बच्ची, क्या है? पर बच्ची कांप कांप कर माँ की छाती से और चिपक गई। बोली कुछ नहीं, बस सुबकती रही। ओ माँ, ओ माँ। बड़ी देर में उसे ढांढस बधा और तब वह पलक मीचकर छाती में ही चिपक कर सो गई, जैसे अब पलक न खोलेगी। दोस्तों, आपको कहानी कैसी लगी chidiyakibachchi, जरूर बताइएगा। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।